फ्रेंड्स ध्यान दें, आपके परीक्षा के लिए करंट अफेयर सीरीज चलाए जा रहे हैं। यह बिहार करंट अफेयर सीरीज है। इसमें हम लोग इस तीसरे एपिसोड के माध्यम से जुलाई 2022, अगस्त 2022 और सितंबर 2022 के करंट अफेयर को देखेंगे। जो महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से, केवल उन्हीं प्रश्नों पर हम ध्यान देंगे। चूँकि समय बहुत कम है तो आइए हम पहले जुलाई 2022 को देखते हैं। और इससे पहले भी इसका दो एपिसोड आया था जिसमें हम लोगों ने जनवरी से लेकर के फरवरी मार्च एक में और दूसरे वाले में अप्रैल मई और जून के करंट अफेयर को देखा था। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके परीक्षा के लिए, ध्यान दीजिए। तो आइए अब हम लोग पहले जुलाई करंट अफेयर को देखते हैं। इसमें जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान दीजिए, बिहार की ओर से किस शहर में बिहार क्राफ्ट फेयर या बिहार शिल्प मेला लगाया गया है? ध्यान दीजिएगा, हैदराबाद में लगाया गया है। नेक्स्ट है आपके लिए global India national excellence award से पुरस्कृत किया गया है बिहार की किस लोक गायिका को? तो ये है नीतू कुमारी नवगीत, इनको global India national excellence award प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, राज्य का पहला अस्थायी ट्रैफिक पार्क कहाँ बनाए जाने की घोषणा की गई है? पटना में। नेक्स्ट, बिहार के कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री कौन सा ऐप लॉन्च किए हैं? नृत्य शक्ति ऐप इन्होंने लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, मुजफ्फरपुर की किस महिला की पुस्तक field facilitator guide for S V E P देश के लिए मॉडल बन गया है? ये आर्या, मुजफ्फरपुर की आर्या नाम की एक महिला है, उनकी ये पुस्तक है। नेक्स्ट है, बिहार के किस व्यक्ति को आयुष्मान योजना के लिए सर्वाधिक हाई सर्जरी करने के लिए सम्मानित किया गया है? डॉक्टर शील अवनीश को। नेक्स्ट, हाँ, नेक्स्ट है, बिहार राज्य के बिहार राज्य से संबंधित नियंत्रक महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट को विधानसभा के पटल पर किसने रखा? तो अब चूँकि सत्ता में परिवर्तन हो चुका है तो ये उस समय का है, लेकिन फिर भी महत्वपूर्ण है। बिहार की जो डिप्टी सीएम रेणु देवी थी उन्होंने ही रखा था कैग के रिपोर्ट को, तो ये ध्यान रखना है। मंदिर एवं मठों का पंजीकरण कराना अनिवार्य कर दिया गया है किस राज्य में? तो ये बिहार में कर दिया गया है, ये ध्यान रखना है। उसके बाद आपके लिए इम्पोर्टेंट है, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी स्कूल शिक्षा सूचकांक में बिहार के कितने जिले शामिल हैं? तो ध्यान दीजिएगा, इस सूचकांक में बिहार के एक भी जिले को शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट ध्यान रखना है, आईआईटी पटना जो है एन आई आर एफ दो हज़ार बाईस की जो रैंकिंग जारी की गई है उसमें आई I T Patna किस स्थान पर है? तो उनसठवें स्थान पर है, पहले इक्यावनवें स्थान पर था, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, बिहार जिले, बिहार के किस जिले में राज्य का पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब खोला गया है? तो पटना में। समस्तीपुर जिले के किस युवा ने चक्रासन करते हुए वेट होल्डिंग में अपना नाम एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज कराया है? प्रिंस कुमार ने। बिहार के बोचहा निर्वाचन क्षेत्र से नौ बार विधायक रह चुके किस नेता का बिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है? रमई राम मुजफ्फरपुर, इनका निधन हो गया है। ये नौ बार जो है बोचहा से विधायक रह चुके थे। नेक्स्ट है, बिहार में बिहार के शताब्दी स्मृति समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस पुस्तक का विमोचन किया गया? इतिहास के झरोखों से जाने अपनी विरासत को, इस पुस्तक का इनके द्वारा विमोचन किया गया। नेक्स्ट है, बिहार विधान सभा परिसर में बने शताब्दी स्मृति स्तंभ का उद्घाटन 12 जुलाई 2022 को किसने किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। नेक्स्ट, स्टार्टअप इकोसिस्टम में बिहार को किस श्रेणी में रखा गया है? तो श्रेणी ए में रखा गया है। आकांक्षी जिलों की डेल्टा रैंकिंग में बिहार का कौन सा जिला पहले स्थान पर है? गया है। किस जंक्शन पर पहला ब्रेल लिपि मैप तैयार किया गया है? पटना जंक्शन पर। राज्य का पहला जैविक खेती मॉडल प्रशिक्षण केंद्र कहाँ बनाया जाएगा? फतुहा में। उसके बाद राज्य का पहला ऑक्सीजन पार्क कहाँ खोला जाएगा? तो गोपालगंज में। किस राज्य के नील गाय को पालतू पशु का दर्जा प्रदान किया गया है? तो बिहार के। राज्य में रोजगार के लिए जाने वाले मजदूरों के लिए कितने राज्यों में स्पोर्ट्स सपोर्ट सेंटर जो है खोला जाएगा बिहार के द्वारा? तो सात राज्यों में खोला जाएगा, तो ये ध्यान रखना है। उसके बाद राष्ट्रीय सब जूनियर पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में बिहार के किस खिलाड़ी ने तीन कांस्य पदक जीता है? तो पटना की कृतिराज सिंह है, उन्होंने जीता है, ध्यान देना है। उसके बाद बिहार में हर घर झंडा कार्यक्रम कब से कब तक चलाया गया? आठ अगस्त से लेकर के पंद्रह अगस्त 2022 तक। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखना है। उसके बाद किस लेखक को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? ध्यान रखिएगा मुरली मनोहर श्रीवास्तव, ये बक्सर जिला के हैं, उनको सम्मानित किया गया है। एनीमिया के प्रसार में कमी की लाने की घोषणा की गई है कब तक, यानी कब तक का लक्ष्य रखा गया है? तो ये 2025 तक का लक्ष्य रखा गया है। उसके बाद है कृषि ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? मुजफ्फरपुर में की जाएगी। बिहार सरकार द्वारा किसे कौशल प्रशिक्षण योजना से जोड़ने की तैयारी की गई है? भिखारियों को। उसके बाद है नीति आयोग द्वारा जारी नवाचार सूचकांक 2022 में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? पंद्रहवां। प्रथम स्थान पर कर्नाटक है, इस बात का जिक्र हम कर चुके हैं अभी, प्रतियोगिता दर्पण सीरीज में किए हैं, सॉरी यहाँ नहीं। और उसके बाद चौदह करोड़ से अधिक कोरोना टीका देने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बन गया है? चौथा राज्य बन गया है, ये ध्यान रखिएगा। यह आंकड़ा जुलाई 2022 तक का है। तो उसके बाद है एक रिपोर्ट के अनुसार देश के कुल आय उत्पादन में बिहार की हिस्सेदारी पूछा जा सकता है कितना है, यानी कितना प्रतिशत है, तो ये ग्यारह प्रतिशत है। उसके बाद अब हम लोग ये जुलाई का हो गया जितना इम्पोर्टेंट था, अब हम लोग अगस्त 2022 का इम्पोर्टेंट प्रश्न देखेंगे। अभी अगस्त में ध्यान दीजिएगा। हाल ही में बिहार के किस स्थान पर भिखारियों द्वारा एक अनोखा बैंक खोला गया है? मुजफ्फरपुर बिहार में खोला गया है, ध्यान दीजिए। उसके बाद ड्राई हॉर्टिकल्चर या शुष्क बागवानी स्कीम की शुरुआत कहाँ की जा रही है? तो ये बिहार में। उसके बाद राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए बिहार के कितने शिक्षक को शॉर्टलिस्ट किया गया है जुलाई दो अगस्त 2022 में? तो छः शिक्षकों को शॉर्टलिस्ट किया गया है। उसके बाद किन के द्वारा जो है बिहार स्टार्टअप पॉलिसी 2022 लॉन्च किया गया? तो शाहनवाज हुसैन के द्वारा किया गया था। ये पूर्व उद्योग मंत्री रह चुके हैं बिहार के। अभी जो है सेठ समीर साहब हैं। बिहार इंजीनियरिंग विश्वविद्यालय के पहले कुलपति कौन बनाए गए हैं? प्रोफेसर सुरेश कांत वर्मा बनाए गए हैं। नेक्स्ट है ग्राम संसद द्वारा आयोजित होने वाला बिहार चैप्टर दो कार्यक्रम का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? जेपी नड्डा, बीजेपी अध्यक्ष के द्वारा किया गया है। उसके बाद इम्पोर्टेंट है आपके लिए, छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर गांधी मैदान पटना से निकाली गई कुल नौ झांकी थी। इनमें से किस विभाग की झांकी को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है आपसे पूछा जा सकता है, तो कृषि विभाग को। और दूसरा जो है अग्निशमन विभाग था और तीसरा शिक्षा परियोजना था, तीनों ध्यान रखिए। उसके बाद गृह मंत्रालय जांच उत्कृष्टता पदक के लिए चयनित पुलिसकर्मियों की सूची में बिहार के पूछा जा सकता है कितने कर्मी या अधिकारी को शामिल किया गया था। सात, इसमें दो आईपीएस भी थे, ध्यान रखिएगा, जिसमें एक विनय तिवारी थे और एक धूरत सावलाराम थे, शैली धूरत सावला सावलाराम। उसके बाद है बिहार के नए उद्योग मंत्री हमने बताया आपको समीर कुमार महासेठ हैं, ध्यान रखिएगा। उसके बाद है बिहार की किस राजनीतिक दल को मणिपुर में राज्य पार्टी का दर्जा मिला है? तो जदयू को मिला है, ध्यान रखना है। उसके बाद इम्पोर्टेंट है आपके लिए, हाल ही में बनने वाला इकोनॉमिक कॉरिडोर जो बनारस कोलकाता ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे या बिहार के कितने जिलों से होकर गुजरेगी पूछा जा सकता है। तो चार जिले हैं, कौन कौन से हैं यह भी ध्यान रखिएगा, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद और गया है। उसके बाद भागलपुर के विक्रमशिला सेतु के समानांतर बनने वाले पुल के लिए कितने करोड़ रुपए के टेंडर की मंजूरी हाल ही में हुई है? तो ये नौ सौ पंचानवे करोड़ रुपया है, लगभग एक हज़ार करोड़ रुपया का है। और गति शक्ति पोर्टल के द्वारा जो है इसकी मॉनिटरिंग की जाएंगी, ये भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये योजना भी दो हज़ार इक्कीस में ही लॉन्च की गई है, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आ, सास बहू बेटी अभियान को गति देने का फैसला किस राज्य सरकार ने किया है? तो ये बिहार राज्य सरकार ने किया है। उसके बाद विधानसभा के नए अध्यक्ष अब कौन बनाए गए हैं? अवध बिहारी चौधरी हैं। उसके बाद अतुल प्रसाद जो हैं आर के महाजन के स्थान पर बीपीएससी के चेयरमैन नियुक्त हुए हैं, ये आप सबको पता ही होगा। चलिए, उसके बाद सभी पंचायत में ओपन जिम खोलने का निर्णय लिया गया है बिहार में ही। उसके बाद विष्णुपद मंदिर में प्रवेश करने वाले मंत्री जो इजराइल मंसूरी के खिलाफ मुजफ्फरपुर कोर्ट में केस दर्ज की गई है, ये पूछा जा सकता है कि विष्णुपद मंदिर है कहाँ, तो गया में है ये। जीआई टैग मिला है हाल ही में मिथिला मखाना को। मेजर ध्यानचंद हॉकी बालिका अंडर सेवनटीन प्रतियोगिता को आ, किस जिले की टीम ने जीता है? तो पटना ने पूर्णिया को इसमें हराया है। नेक्स्ट है विधान परिषद के नए सभापति कौन निर्वाचित हुए हैं? तो देवेश चंद्र ठाकुर हैं, नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी हैं। विधान परिषद की हम बात कर रहे हैं, विधानसभा नहीं, ध्यान दीजिएगा। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 में बिहार के किन दो शिक्षकों को सम्मानित किया जाएगा? तो निशी कुमारी ये पटना और सौरभ सुमन ये त्रिवेणीगंज सुपौल से हैं, इन दोनों को किया जाना है। तो अगस्त 2022 का भी करंट अफेयर अब हम लोगों ने देख लिया। अब सितंबर 2022 के करंट अफेयर को हम लोग देखेंगे। बिहार से जितने महत्वपूर्ण प्रश्न हैं सितंबर 2022 में बन रहे हैं आपके परीक्षा के लिए, उसको देख लेते हैं।
ध्यान दीजिए, बिहार के किस जिले में 278 करोड़ रुपए का इथेनॉल प्लांट लगाया जाएगा? तो ये मुजफ्फरपुर और गोपालगंज। ध्यान दीजिए, पहला प्लांट जो है पूर्णिया में लगना है, लगा है। उसके बाद है कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की वर्ष 2021 की रिपोर्ट के अनुसार आपराधिक मामलों में बिहार का देश में कौन सा स्थान है, पूछा जा सकता है, तो सातवां स्थान है। प्रथम स्थान किसका है? महाराष्ट्र का है। दूसरा किसका है? यूपी का है। हाल ही में बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने निपुण बिहार योजना लॉन्च की है। पूछा जा सकता है कि यह योजना किस कक्षा के बच्चों के लिए है, क्यों? क्योंकि इस बार आपसे कंप्यूटर शिक्षा से संबंधित जो आर्थिक सर्वेक्षण में एक रिपोर्ट आई थी, यहाँ से सिक्सटी सेवेंथ री एग्जामिनेशन में प्रश्न पूछे गए थे कि यह किस किस क्लास के बच्चों के लिए लागू किया जाएगा, तो क्लास सिक्स और उससे ऊपर के बच्चों के लिए था। ये जो योजना इन्होंने निपुण बिहार योजना लॉन्च किया है, ये कक्षा एक से तीन तक के लिए है और शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा ये योजना लॉन्च की गई, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पूछा जा सकता है कि करकटगढ़ जलप्रपात का विकास पर्यटन स्थल के रूप में किया जाएगा, यह कहाँ पर है? तो ये कैमूर जिला में है। नेक्स्ट है पुलिसिंग अवार्ड 2021 से संबंधित पूछा जा सकता है कि यह बिहार पुलिस को किस संस्था की ओर से पुलिसिंग अवार्ड 2021 प्रदान किया गया है, तो फिक्की नामक एक संस्था है उसके तरफ से। के बाद है, हाँ, ध्यान रखिएगा चक्र ऐप के लिए दिया गया है जो बिहार पुलिस के द्वारा जो है इसका संचालन किया जा रहा है। मिथिला पेंटिंग में बिहार के किस जिले ने कलाकार विभालाल का चयन राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए मतलब किया गया है, किस जिले के? तो दरभंगा के हैं ये। उसके बाद है स्पोर्ट्स सेंटर, ठीक है, बिहार द्वारा किस जिले में खोला जाएगा? तो ये नालंदा में। उसके बाद इम्पोर्टेंट है ऑपरेशन प्रहार सिक्सटी सेवन थ्री में ये पूछा भी गया है, शराबबंदी से संबंधित है। पूछा जा सकता है इस बार कि ऑपरेशन प्रहार जो है वह किस राज्य के पुलिस से संबंधित है, तो बिहार पुलिस से संबंधित है, शराबबंदी कानून को लेकर है ये। उसके बाद है रामायण विश्वविद्यालय कहाँ पर बनाए जाएंगे बिहार में? तो वैशाली में। उसके बाद नीलगाय का शोध संस्थान की स्थापना की बात की जा रही है, यह किस जिले में होगा? तो ये डुमरांव में होगा जो बक्सर जिला में पड़ता है। उसके बाद आपका समृद्ध प्राकृतिक चिकित्सा सहयोग केंद्र कहाँ खोला जाएगा? बेगूसराय में। नीतीश कुमार ने कहाँ जो है देश के सबसे बड़े रबर डैम का लोकार्पण किया है? तो गया में। ये फाल्गु नदी पर है, इसको गयाजी डैम नाम दिया गया है सीएम के द्वारा। उसके बाद पटना के कंकड़बाग स्थित पाटलिपुत्र खेल परिसर में आयोजित तैंतीसवीं पूर्वी क्षेत्र जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में बिहार किस स्थान पर रहा है? तो इसमें बिहार दूसरे स्थान पर रहा है तेरह राज्यों में।
पहला स्थान झारखंड का है, यह भी ध्यान रखना है। उसके बाद है राज्य के सभी जिलों में स्ट्रीट लाइट लगाने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किस योजना का शुभारंभ 15 सितंबर 2022 को किया गया? तो मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना का शुभारंभ किया गया है। उसके बाद क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब का उद्घाटन कहाँ किया गया है? पटना जू में किया गया है ये। उसके बाद इम्पोर्टेंट है आपके लिए बिहार के एनआईटी शिक्षण संस्थान में कौशल प्रशिक्षण के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ किसने किया है? तो ये पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद के द्वारा किया गया है। हौसलों की उड़ान पूछा जा सकता है, बाल साहित्य पुरस्कार 2020 के लिए यह चुना गया है, तो ये ध्यान रखिएगा। जफर कमाली को वर्ष 2020 में जो प्रकाशित एक बाल कविता है, उर्दू भाषा में है, बाल साहित्य पुरस्कार 2020 के लिए इनको चुना गया है। उसके बाद छात्रों के का जो जो बैग होता है, बस्ता होता है, उसके वेट को कम करने के लिए स्कूल में नो बैग डे की शुरुआत की है। ये किस राज्य में की गई है? तो बिहार में ही की गई है। उसके बाद न्यूट्रल स्टेट बनने का लक्ष्य बिहार ने किस वर्ष तक रखा है? तो 2040 तक। हम्म, उसके बाद मखाना विकास योजना कहाँ पर चलाई, मतलब कितने ज़िलों में चलाई जाएगी बिहार के? तो ये 11 ज़िलों में चलाई जाएंगी। और जिम पार्क हमने बताया ही है कि हाँ, बिहार के किस ज़िले के हर पंचायत में जिम पार्क जो है खोला जाएगा, तो पटना में। और एक लास्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, नाबार्ड बिहार के कितने उत्पादों को जीआई टैग दिलाने का प्रयास कर रहा है? तो तीन, जिसमें खुरमा है, तिलकुट है और बालूशाही है। तो यहीं पर हमारा सितंबर 2022 का करंट अफेयर बिहार का समाप्त होता है। नेक्स्ट एपिसोड में बिहार करंट अफेयर के इस सीरीज को हम आगे बढ़ाते हुए अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर 2022 के करंट अफेयर आपसे शेयर करेंगे। धन्यवाद।